Hello and welcome you all to Lers crack it with Abhishek Gupta. तो गाइस वीडियो को पूरा देखिए, एंड तक वीडियो को देखिएगा, इसमें सब चीज़ें बताई गई हैं, बहुत अच्छे से आपको समझाया गया है, तो आप इसको पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। जो भी आपको डाउट आता है, कोई इसमें अगर सजेशन है, फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यूट्यूब पे। और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करिए। free telegram channel है, उसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। सारे अपडेट्स वहीं पे आते हैं, सब चीज़ें वहीं पे मिलती हैं, तो उसको ज्वाइन करना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी डाउट है, कोई भी फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Let's crack it का ये चैनल जो यूट्यूब पे है उसको जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिएगा और यहाँ से सब्सक्रिप्शन के बाद ऑल का बटन भी दबा दीजिएगा, जिससे कि सभी नोटिफिकेशंस आपको रेगुलर बेसिस पे मिलते रहें। ये वाला जो टेलीग्राम चैनल है इसको ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। ये टेलीग्राम चैनल आपको सर्च करने में मिल जाएगा। जैसे आप ये लिखेंगे let's crack it Abhishek Gupta बिना किसी स्पेस के, तो ये चैनल आ जाएगा और इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं।
Welcome you all to Let's Crack It with Abhishek Gupta. तो ये है twenty second of October current affairs, बहुत इंपॉर्टेंट current affairs है गाइस, इनको आप कवर कर लीजिएगा। कोई भी आपका डाउट आता है, फीडबैक है, सेशन है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। FRO Mains के लिए Test Series चल रही है गाइस, और पटवारी लेखपाल एग्जाम के लिए और फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम के लिए भी Test Series चल रही है। आर ओ आर ओ सचिवालय का फुल प्रिपरेशन बैच चल रहा है, प्राइम बैच चल रहा है ये इस टाइम पे आर ओ आर ओ सचिवालय का। अगर आपने इसको ज्वाइन कर लिया तो सारे कंटेंट वहाँ मिल रहा है, सारी गाइडेंस प्रोवाइड की जा रही है, डेली एम सी क्यूज़ मिल रहे हैं, सब कुछ यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है। तो इस बैच को ज्वाइन करने से आपकी फुल प्रिपरेशन हो जाएगी। इन current affairs की पी डी एफ को आप रेगुलर बेसिस पे ले सकते हैं और daily M C Q practice paid group भी ज्वाइन कर सकते हैं। इन सबको ज्वाइन करने के लिए seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जी एस वन सी न्यूज़ आ रही है कि भारत की जैसे जैसे उम्र बढ़ती जा रही है, यानी कहने का मतलब ये है कि भारत में जिस तरह से पॉपुलेशन की एज बढ़ती जा रही है, तो अब हम, हम लोगों को जो एल्डरली लोग हो गए हैं, यानी कि जो बुज़ुर्ग हो रहे हैं, उन पर नज़र रखने की ज़रूरत है। तो यूनाइटेड नेशंस ने एक OCTOBER को इंटरनेशनल डे सेलिब्रेट किया फॉर ओल्डर पर्सनस। तो यानी कि जो, अ, वृद्ध जन हैं उनके लिए एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस को सेलिब्रेट किया गया एक OCTOBER को, as part of the organisation efforts to draw attention to healthy ageing, जिससे कि जो एजिंग है, जो बुजुर्ग होते जा रहे हैं लोग बाग, वो खुशहाल तरीके से हों, ना कि उनके अंदर कुछ, अ, दिक्कतें आएँ। रिसेंटली एक रिपोर्ट जारी की है यूएन डेसा ने, यूनाइटेड नेशन का एक डिपार्टमेंट है इकोनॉमिक और सोशल अफेयर्स का, उनकी रिपोर्ट आई है वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रॉस्पेक्ट्स 2022। उसमें कहना ये है has projected big shifts in, उनका कहना ये है कि आगे आने वाले समय में, आगे आने वाले दशकों में डेमोग्राफिक पैटर्न्स अगर हम देखें, यानी कि जनसंख्या में अगर हम देखें, तो बहुत ज़्यादा चेंजेस आने वाले हैं।
As global birth rates stabilize and shrink, 16% of the world population by 2050 is expected to be made up of people over 65 years. तो अब ये कहना है क्योंकि ग्लोबली अगर हम वैश्विक स्तर पर देखें तो जो हमारे बर्थ रेट है यानी कि जो जन्म दर है वो कम होता जा रहा है और स्टेबलाइज हो गया है। और ये कहा जा रहा है कि 16% of the world population by 2050 is expected to be of over 65 years, यानी कि पूरी दुनिया में अगर 100 करोड़ लोग होंगे तो 100 करोड़ में लोगों में से 16 करोड़ लोग ऐसे होंगे जो पैंसठ साल की उम्र से ऊपर हो जाएंगे। यानी कि उस टाइम पे अभी 800 करोड़ हैं तो 2050 तक मान सकते हैं 900 करोड़ के आसपास या 950 करोड़ के आसपास लोग होंगे। तो वे जो इतने लोग हैं वो सब क्या होंगे, उनमें से 16% लोग जो होंगे वो 65 साल से ऊपर के हो जाएंगे। India will be home to the largest population in the world which would include a large elderly sub population. और ये भी कहा जा रहा है, हालांकि 2023 में ही कहा गया है संयुक्त राष्ट्र के हिसाब से, यूनाइटेड नेशंस का कहना यह है कि भारत जो है 2023 में ही चाइना को भी सरपास कर जाएगा और दुनिया का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश बन जाएगा। तो उस टाइम पे भी 2050 में भी अगर हम देखें तो भारत सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश होगा और उसमें सबसे ज़्यादा जो बुजुर्गों की जो जनसंख्या है वो भारत में ही होगी। वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रॉस्पेक्ट्स 2022 की रिपोर्ट जो है वो ये एस्टिमेट करती है कि 2050 तक ग्लोबल पॉपुलेशन यानी कि वैश्विक जनसंख्या जो है वो 9.7 बिलियन होगी, यानी कि 9.7 बिलियन 970 करोड़ लोग जो होंगे पूरी दुनिया में होंगे। तब तक अगर हम देखें तो जो लोग पैंसठ साल से ज़्यादा के होंगे will be twice as many as children under five. तो ये कहने का मतलब ये है कि पाँच साल से कम के बच्चे तो बहुत कम होंगे, उससे दो गुना जो होंगे वो पैंसठ साल से ऊपर के व्यक्ति होंगे। यानी कि जैसे जैसे देश विकसित होते जा रहे हैं, लोग पढ़ते जा रहे हैं, समझते जा रहे हैं, वो बच्चे कम पैदा कर रहे हैं। The report projects India's population to be 1.7 billion by 2050, 170 crore कहा गया है कि रिपोर्ट का कहना यह है कि भारत की पॉपुलेशन 2050 तक 170 करोड़ हो जाएगी, जो भी हम अभी 135 करोड़ 140 करोड़ के आसपास है। Having overtaken China to be the world's most populous country, और हम चाइना को ओवरटेक कर देंगे। आठ कंट्रीज़ हैं, इंडिया उसमें से एक है, will account for more than half of the world increasing population by 2050। तो ये कहने का मतलब ये है कि आठ देश जिसमें से कि भारत उसमें से एक है, more than half of the world increasing population, यानी जितनी ज़्यादा जो पॉपुलेशन बढ़ रही है 2050 तक, उन आठ देशों में से एक देश भारत का भी है। नेक्स्ट आता है ताजमहल के ऊपर आ रही है बात कि किस तरह से पोल्यूशन है, प्रदूषण है, मच्छर हैं, वो ताजमहल को कैसे अफेक्ट कर रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर क्या कहा था। बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, समझने की कोशिश कीजिए। ताज ट्रपीजियम जोन क्या था ये भी हम समझने की कोशिश करेंगे इससे।
तो सुप्रीम कोर्ट ने आगरा डेवलपमेंट अथॉरिटी को ये कहा है, भाई जितनी भी आप कमर्शियल एक्टिविटी हो रही हैं, जितनी भी गतिविधियां हो रही हैं ताजमहल के इर्द गिर्द, वो सब बंद हो जानी चाहिए 500 मीटर रेडियस में ताजमहल के, जो कि अपने आप में एक भारत की यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। तो ताज ट्रेपीजियम जोन केस अगर हम देखें तो 1970 से ही अगर हम देखें तो there have been growing concerns that emission from industries near the Taj Mahal are causing its once gleaming white marble surface to discolour. अब देखिए इंपॉर्टेंट बात यह है, ताजमहल सफ़ेद संगमरमर से बना है, सफ़ेद मार्बल से बना है, लेकिन जिस प्रकार से प्रदूषण हो रहा है, जिस प्रकार से ताजमहल के पीछे जो यमुना नदी है उसमें प्रदूषण हो रहा है, उसके वजह से ताजमहल का जो सफ़ेद मार्बल है वो हल्का हल्का पीला पड़ता जा रहा है। तो कई सारे उपाय किए गए हैं जिससे कि उस पीलेपन को ख़त्म किया जा सके, पीलेपन को कम किया जा सके। लेकिन बात यह है कि हम कुछ ऐसा करें कि वो पीला पड़े ही ना, यानी कि पोल्यूशन कम हो जाए ताजमहल के इर्द गिर्द। तो जो आगरा में बहुत ज़्यादा फैक्ट्रीज़ हुआ करती थी उस सबको सुप्रीम कोर्ट ने कह के बंद करवाया, या फिर उनसे कहा गया है कि आप उन फैक्ट्रीज़ को दूसरी जगहों पे प्रतिस्था-, प्रतिस्थापित कर दो। ये कहा गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि उस मॉन्यूमेंट को अगर आपको प्रोटेक्ट करना है, in order to protect the monument from pollution, central government ने 10,400 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया ताज के इर्द गिर्द ताज ट्रेपीजियम जोन के तहत कह दिया गया, और ये कह दिया गया कि इसके अंदर कोई भी फैक्ट्री इंडस्ट्री नहीं लगेगी। एडवोकेट और इन्वायरमेंटलिस्ट हैं एम सी मेहता, उन्होंने एक पिटिशन दायर की थी सुप्रीम कोर्ट में 1984 में, और ये क्लेम किया था कि जो इंडस्ट्रीज़ हैं, फाउंड्रीज़ हैं, गाड़ियां हैं, मथुरा पेट्रोलियम रिफाइनरी है जो आगरा के पास, उनके अंदर से बहुत ही हार्मफुल, बहुत ही हानिकारक गैसेस निकलती हैं, जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड, जो अपने आप में उस मॉन्यूमेंट के लिए, उस स्मारक के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक है। 1996 में top court in a landmark judgment, supreme court ने एक जजमेंट दिया M C Mehta versus Union of India, और ये कहा कि atmospheric pollution in T T Z यानी कि, अ, Taj trapezium zone has to be eliminated at any cost. उन्होंने ये कहा कि जो एटमॉस्फेरिक पोल्यूशन है यानी कि वातावरण का जो प्रदूषण है वहाँ पे किसी भी हाल में ताज ट्रेपीजियम जोन में कम होना चाहिए। जो 10,400 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है उसमें पोल्यूशन का लेवल कम होना चाहिए। It found that the nearby coke coal consuming industries वो डैमेज कर रही थी मॉन्यूमेंट को, और जो लोग ताज ट्रेपीजियम जोन में रह रहे थे। इसने ये भी डायरेक्ट किया कि 292 industries operating in the zone to switch to natural gas, कि वहाँ पे जो दो सौ बानवे इंडस्ट्रीज़ जो काम कर रही थी उस जोन में, उनसे कहा गया कि आप जो है नेचुरल गैस पे काम करें, नेचुरल गैस को इस्तेमाल करें इंडस्ट्रीज़ में फ्यूल के रूप में। अब देखते हैं कि जो मच्छर हैं, कीड़े हैं, उनसे क्या नुकसान हो रहा है। अगर आप देखोगे तो हार्मफुल एमिशंस, बहुत ही जो हानिकारक उत्सर्जन है वो तो हो ही रहा है, चाहे इंडस्ट्रीज़ हों, फैक्ट्रीज़ हों, गाड़ियाँ हों। उसके अलावा जो पीछे यमुना जो है, क्योंकि वो भी ख़राब हो चुकी है, तो यमुना के ख़राब होने की वजह से जो कीड़े हैं उनकी मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, जिसकी वजह से वहाँ पर उन कीड़ों के वजह से भी बहुत ज़्यादा ताजमहल ख़राब हो रहा है। पहले वो उस यमुना नदी में मछलियाँ हुआ करती थी, तो जो कीड़े होते थे या कीड़े के जो अंडे हुआ करते थे, लार्वा हुआ करता था, उसको मछलियाँ खा जाती थी, जिससे कि एक फूड चेन बनी रहती थी। लेकिन अब यमुना का पानी इतना प्रदूषित है, इतना दूषित है कि वहाँ पे मछलियाँ नहीं रह पाती, मछलियाँ सब मर जाती हैं उसमें। तो जब वहाँ पे मछलियाँ नहीं रहती तो उसकी वजह से क्या हो रहा है, इसकी वजह से जो मच्छरों की पॉपुलेशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है, जिसकी वजह से ताजमहल पे उसका बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ रहा है। नेक्स्ट आता है जी एस टू से न्यूज़ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है गवर्नेंस से रिलेटेड, इंटरनल सिक्योरिटी से रिलेटेड भी आप कैसे कह सकते हैं। ऑपरेशन ऑक्टोपस चलाया गया है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने ये ऑपरेशन चलाया है, जिससे कि पी एफ आई को, पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया को, को पकड़ा जा सके और उसको बाद में भारत सरकार ने उसको बैन भी कर दिया। तो पी एफ आई को फाउंड किया गया था 2006 में, a year after the merger of three Muslim group. तो तीन मुस्लिम ग्रुप्स थे, वे आपस में तीनों मर्ज हुए और उन्होंने popular front of India P F I को फाउंड किया। वो क्या थे? वो थे national democratic front in Kerala, फिर एक कर्नाटका फोरम है डिग्निटी का, और एक है मनीथा नीथी पारसा पसाराई तमिलनाडु का। तो ये तीन फ्रंट थे, तीन ग्रुप्स थे, ये तीनों आपस में जुड़े और उन्होंने पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के नाम से एक ऑर्गेनाइजेशन बना दी। It described itself as a N G O. तो इसने ये कहा है पी एफ आई ने कि वो एक एन जी ओ है और एक न्यू सोशल मूवमेंट है जो कि मार्जिनलाइज्ड लोगों का, यानी कि जो हाशिए पे खड़े लोग हैं उनके एम्पावरमेंट की, सशक्तिकरण की बात कर रहा है। जो लोग डिप्राइव्ड हैं, जो ची-, जो चीज़ों से वंचित रहे हैं और जो ऑपरेस्ड हैं, यानी कि जिनका दमन हुआ है, उन सबको, उन सब के ये, अ, वक्ता हैं, यानी कि उनकी बात ये कहेंगे पी एफ आई वाले। इसके ओरिजिन अगर हम देखें तो इसका ओरिजिन है तो साउथ इंडिया में, क्योंकि तमिलनाडु केरला के ऑर्गेनाइजेशंस ने मिलकर बनाया है, लेकिन धीरे धीरे पी एफ आई जो है 2006-2007 के बाद पूरे भारत में फैल गई। There were no women among the 13 members of the national leadership of the P F I who were all Muslim. तो पी एफ आई के, पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के जो नेशनल लीडर्स हैं, 13 लीडर्स में से एक भी महिला नहीं है, सारे के सारे पुरुष हैं। P F I had a strong cadre based presence in Kerala. उसका जो बैन का ऑर्डर दिया है होम मिनिस्ट्री ने, उसका कहना यह है कि some of the leaders of the P F I were members of the outlawed SIMI. या ये कहना है इनका कि होम मिनिस्ट्री ने ये कहा है कि पी एफ आई के कुछ मेंबर्स जो हैं वो सिम्मी के भी थे मेंबर। सिम्मी जो है भारत में बैंड है, यानी कि students Islamic movement of India, तो ये जो है भारत के अंदर क्या है, बैंड है। नेक्स्ट नेक्स्ट आता है US sanctions Indian petrochemical company for Iran oil purchase. तो पहली बार ऐसा हुआ है, काटसा भारत के ऊपर लगा है। काटसा के तहत भारत की एक पेट्रोकेमिकल कंपनी है जो ईरान से तेल खरीद रही थी, उन पे उस पर काटसा एक्ट लगा दिया गया है। तो in a first such move against oil shipments to India, US का जो ट्रेजरी डिपार्टमेंट है उसने ये अनाउंस किया है कि ये एक मुंबई बेस्ड कंपनी है, उस पर ईरान से तेल खरीदने का आरोप रखते हुए उस पर जो, जो सैंक्शंस हैं वो लगेंगी। Company Mumbai based Tibalaji that was accused of purchasing shipment that were then sent to China, वो पहली भारतीय एंटिटी बन गई है जिससे US designation under unilateral sanctions passed in दो हज़ार अठारह उन्नीस। तो यूएस का जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन था, डोनाल्ड ट्रंप की जो सरकार बनी थी दो हज़ार सोलह से दो हज़ार बीस के बीच में, तो उसी के तहत ये एक्ट पास किया गया था। और ये कब हुआ, ये ऐसा क्यों हुआ कि ईरान से बातचीत करने पे सैंक्शंस लग रहे हैं, वो इसलिए हुआ क्योंकि ईरान के साथ 2015 में बराक ओबामा ने एक डील की थी, बराक ओबामा ने एक डील की थी जिसको जे सी पी ओ ए कहा जाता है, जिसकी फुल फॉर्म है joint comprehensive plan of action. तो अब इसके तहत ये, इसको शॉर्ट में अगर हम कहें तो ईरान न्यूक्लियर डील थी ये, कि ईरान किस तरह से न्यूक्लियर के ऊपर काम करेगा। तो बराक ओबामा की सरकार ने और ईरान की सरकार ने इसके ऊपर काम किया था। लेकिन बराक ओबामा के बाद, उनके जाने के बाद, दो हज़ार पंद्रह में जाने के बाद, जो 2016 में जब डोनाल्ड ट्रंप आए तो उन्होंने इस स्कीम को, इस जो ये डील हुई थी इसको कैंसिल कर दिया गया। जब इस डील को कैंसिल कर दिया गया और ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए गए तो काटसा एक, एक पास किया गया कांग्रेस में, जो अमेरिका की कांग्रेस है, अमेरिका की सीनेट है, वहाँ पे एक बिल पास किया गया जिसका नाम था C A A T S A CAATSA act, जिसको कहा गया countering America's adversaries through sanctions act. तो ये एक्ट पास किया गया और इसके तहत ये कहा गया कि अगर कोई भी अमेरिका का जो एडवर्सरी देश है, यानी अमेरिका का जो दुश्मन देश है, जैसे कि ईरान है यहाँ पे या नॉर्थ कोरिया है, अगर उनसे कोई डील करता है, उनसे कोई बातचीत करता है, तो उस पर ये सैंक्शन वाला एक्ट, काटसा एक्ट, उस पर लग जाएगा और बिल्ली की तरह उसको ये काटेंगे। While India has officially refused to endorse the unilateral sanctions of the US, Modi government ने ये एग्री किया है कि हम सभी ऑयल इंपोर्ट ख़त्म कर देंगे ईरान से। तो 2019 अगर हम देखें तो हम जो पहले ईरान भारत का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर हुआ करता था भारत को तेल का, यानी कि भारत को सबसे ज़्यादा तेल पहले ईरान से मिला करता था, धीरे धीरे भारत ने ईरान से तेल खरीदना बिल्कुल बंद कर दिया। नेक्स्ट जी एस थ्री से अगर हम देखें तो इंटरनल सिक्योरिटी से और भारत के डिफेंस से अगर हम न्यूज़ देखें तो जनरल अनिल चौहान ने चार्ज ले लिया है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का। तो पहले जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे वो जनरल बिपिन रावत थे और अब बने हैं जनरल अनिल चौहान। तो जनरल अनिल चौहान ने एज्यूम किया है चार्ज कंट्री के second chief of defence staff के रूप में। पोस्ट जो थी वो पहले जो सी डी एस थे उनकी मृत्यु के बाद वैकेंट थी, आठ नौ महीने हो चुके थे। पहली बार ऐसा हुआ है इंडिपेंडेंस के बाद कि एक थ्री स्टार एल जी रैंक के ऑफिसर ने फोर स्टार जनरल की पोस्ट ली है आफ्टर रिटायरमेंट। नेक्स्ट आता है PM flags off Vande Bharat express train from Gandhinagar. तो गांधीनगर से वंदे भारत ट्रेन चलाई गई है। प्राइम मिनिस्टर ने वंदे भारत ट्रेन चलाई है from Gandhinagar in Gujarat to Mumbai in Maharashtra. तो गांधीनगर से मुंबई की डायरेक्ट ट्रेन चलाई गई है वंदे भारत। ये तीसरी वंदे भारत है। पहली दो जो है, एक तो नई दिल्ली से बनारस को कनेक्ट करती है और एक नई दिल्ली से कटरा वंदे भारत है जो सीधा माता वैष्णो देवी तक जाती है, और तीसरी बनाई गई है गांधीनगर से मुंबई तक के बीच में।
नेक्स्ट आता है army expects to boost fire power with induction of artillery guns. तो जो आर्टिलरी गन्स हैं तो उनसे यानी कि तोप खाने की जो तोप हैं उनसे हम ये सोच रहे हैं, आर्मी ये सोच रही है कि उसकी जो फायर पावर है यानी उसकी जो शक्ति है वो बढ़ जाएगी। तो अगले पाँच सालों में देखें तो आर्मी की जो रेजिमेंट है आर्टिलरी की, उसमें कई सारी नई जो गन्स हैं वो आएंगी। वो अलग अलग गन्स कौन कौन सी हैं, जैसे कि धनुष है, शरांग है, M triple seven ultra light howitzer है जो हम यूएसए से ले रहे हैं, के नाइन वज्र हॉवित्जर हैं और advanced towed artillery gun system है ए टी ए जी एस। तो ये जितनी भी हैं ये कुछ भारत में बन रही हैं और कुछ हम बाहर से मंगवा रहे हैं। उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट साइंस एंड टेक का टॉपिक आता है जिसका मतलब है I M E I number. तो अब ये I M E I number क्या होते हैं ये हमें पता होना ज़रूरी है। फ़ोन के लिए फ़ोन में जितने भी सिम होते हैं, अगर आपका फ़ोन सिंगल सिम का है तो उस फ़ोन का एक I M E I number होगा, अगर उस फ़ोन में दो सिम डलते हैं तो उसके दो I M E I number होंगे। तब ये क्या होता है, गवर्नमेंट इसको क्यों रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए क्यों ज़रूरी कह रही है, वो चीज़ समझते हैं। तो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन जो मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के अंडर आता है, उसका कहना यह है कि मोबाइल फ़ोन के जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनका रजिस्ट्रेशन करना फ़ोन का बहुत ज़रूरी हो गया है, क्योंकि जो मोबाइल नंबर है यानी कि इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी यानी कि I M E I number, जो कि अपना में एक पंद्रह डिजिट का नंबर है और हर मोबाइल डिवाइस के लिए वो यूनिक रहता है, तो उसका रजिस्ट्रेशन ज़रूरी है। इम्पोर्टर्स से भी कहा गया है अगर कोई दूसरे देश से, बाहर के देश से भारत में फ़ोन्स इंपोर्ट करता है तो उसको भी उनको बेचने से पहले इंपोर्ट करने के टाइम पे सभी को I am I number जो है सरकार को बताना पड़ेगा। अगर मैन्युफैक्चरर है, shall register the international mobile equipment identity number of every mobile phone manufactured in India. तो भारत में अगर मैन्युफैक्चर हो रहा है फ़ोन, भारत में अगर फ़ोन बन रहा है तो उसके एक एक फ़ोन का जो I am E I number है वो सरकार को देना होगा। I M E I number of mobile phones imported in India for sale. अब देखिए, मान लेते कोई भी फ़ोन आप भारत में बेचने के लिए इंपोर्ट करते हो, टेस्टिंग के लिए करते हो, रिसर्च के लिए करते हो या किसी भी पर्पज़ के लिए करते हो, उसको प्रायोरिटी बेसिस पे गवर्नमेंट की वेबसाइट पे I am I number उसका चढ़ाना होगा ही होगा। और वो भी कब होगा, वो जब होगा import of the mobile phone into the country, यानी कि इंपोर्ट करने से पहले, प्रायर टू द इंपोर्ट, यानी कि इंपोर्ट बाद में करेंगे, पहले उसका I am I number सरकार को देना पड़ेगा। तो अब बात ये आती है कि I am E I number है क्या और इसका काम क्या है। तो सबसे पहली बात तो ये है कि ये पंद्रह डिजिट का है और दूसरी बात यह है कि अपने आप में यूनिक नंबर होता है, हर फ़ोन के लिए ये अलग होता है। It has a fifteen digits. Number is used to verify the identity of a device when a user uses the internet और places a call through it. तो ये जो नंबर है इसको हम यूज़ करते हैं क्या करने के लिए, to verify the identity of a device, जिससे कि हम एक डिवाइस की आइडेंटिटी वेरीफाई कर सकें When a user uses the internet और places a call through it, यानी कि जब पर्सन कोई इंटरनेट यूज़ करता है या उस डिवाइस से कॉल करता है तो वो जो फ़ोन जाता है या वो जो इंटरनेट यूज़ कर रहा है वो आई एम ई आई नंबर की हेल्प से ही होता है। अगर फ़ोन में डुअल सिम है तो उसके दो आई एम ई आई नंबर होंगे। वन सच, अगर एक बार मान लेते हैं आपका फ़ोन खो गया है या चोरी हो गया है तो the carriers can deny the device access to the cellular network even with a new SIM card. तो इससे क्या होगा, अगर आपने रिपोर्ट कर दिया और ढंग से काम किया गया पुलिस वालों की मदद से, तो आई एम ई आई नंबर बताने से कि आपके फ़ोन का ये I M E I number था, उसके वजह से वो फ़ोन पूरा का पूरा बंद हो जाएगा। उसमें अगर आप नया सिम भी डाल देंगे तो भी वो फ़ोन नहीं चलेगा। तो इंक्रीज स्क्रूटनी क्यों हो रही है आई एम ई आई नंबर्स की, यानी कि ऐसा क्यों कहा गया है सरकार की तरफ से, जिससे कि जो रैम्पेंट रैम्पेंट क्लोनिंग है और जो मोबाइल फ़ोन की चोरी हो रही है उसको रोकने के लिए ऐसा किया गया है। मान लेते हैं अगर कोई फ़ोन चोरी हो जाता है और सरकार ने या पुलिस ने I M E I number की मदद से उस फ़ोन को बिल्कुल ख़त्म कर दिया, यानी कि अब आप उसमें कोई नया सिम भी डालेंगे तो भी वो नहीं चल पाएगा, तो भी लोगों को बहुत इसका सेटबैक होगा और वो चोरी करने से बचेंगे। Identity register categorises mobile phones based on their I M E I status. तीन लिस्ट में उसको कैटेगरी करी जाती है, एक तो वाइट लिस्ट है, फिर ग्रे लिस्ट है और एक ब्लैक लिस्ट है। तो जो मोबाइल फ़ोन जो लोग नॉर्मली यूज़ कर रहे हैं, परमिटेड हैं यूज़ करने के लिए, जिनके पास आई एम ई आई नंबर ऐसे हैं, वो वाइट लिस्ट में हैं। फिर जो ब्लैक लिस्ट में है वो वो हैं जो चोरी हो चुके हैं या खो चुके हैं, उनको ब्लैक लिस्ट में डाल दिया गया है। और ग्रे लिस्ट में वो हैं जो which do not conform to standards but are permitted to connect under supervision, यानी कि वो स्टैंडर्ड से मैच तो मैच तो नहीं करते, लेकिन उनको कह दिया गया कि चलो आप कुछ टाइम के लिए इस्तेमाल कर लो। कुछ क्वेश्चंस आते हैं, देखते हैं। सबसे पहला सवाल से पहले देखते हैं कि सितंबर थर्टी को इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है तीस सितंबर को। तो उसके बीच में कुछ क्वेश्चंस हैं वो देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन आता है कि इस साल की थीम 2022 की थीम है अ वर्ल्ड विदाउट बैरियर। तो 2021 की क्या थीम थी? 2021 की थीम थी यूनाइटेड इन ट्रांसलेशन। दूसरा सवाल आता है कि Agatha Christie holds the Guinness World Record for the most translated author. तो इनको सबसे ज़्यादा ट्रांसलेट किया गया इनकी चीज़ों को, तो इसलिए इनको गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड मिला है। This writer earned it for the most translated book. वो कौन ऑथर हैं और टाइटल क्या है किताब का? तो वो है Antonio Antoine de Saint Exupery for his book Le Petit Prince. अब देखिए द लिटिल प्रिंस जो है वो किताब का नाम है। बहुत मुश्किल ऐसा सवाल पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी ये जानना ज़रूरी है। 2009 में एक ग्लोबल बैंक है, यानी कि पूरे एक विश्व का एक बैंक है, उसका एक कैंपेन था वो फेल हो गया क्योंकि उन्होंने एक टैगलाइन में ट्रांसलेशन गलत कर दी, तो वो बैंक को उसके वजह से दस मिलियन डॉलर भी देने पड़े। तो वो बैंक कौन सा, टैगलाइन क्या थी? बैंक है H S B C bank, Hong Kong Hong Kong Shanghai banking corporation bank, और टैगलाइन थी एज्यूम नथिंग।
फिर अगला क्वेश्चन आता है कि डोगरी, मीज़ो, असामी, कोंकणी, मैथिली और मितिलो, मितिलोन है ना, मिति एक जो कम्युनिटी है, तो ये जो नई नई लैंग्वेजेस हैं, ये आठ लैंग्वेजेस हैं, गूगल ट्रांसलेट ने इसको ऐड किया है। यानी कि अब आप गूगल ट्रांसलेट में जैसे हम English टू हिंदी ट्रांसलेट करते हैं तो इसको भी आप ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो कौन सी दो ऐसी हैं जो इसमें मिसिंग है, तो वो है संस्कृत और भोजपुरी। फिर आता है कि एक हिलेरियस सेगमेंट है लेट नाइट टीवी शो, जो इसमें एक सिंगर है, सिंग कर रहा है translated version of a 2019 song, 2019 का एक गाना है, उसको वो ट्रांसलेट कर रहे हैं। वो गाना क्या है, वो है bad guy by Billie Eilish. फिर आता है this translator won the JCB prize for literature for her debut translation. उन्होंने एक नोवेल का ट्रांसलेशन किया है तो उसके लिए उनको अवार्ड मिला है। तो वो कौन है, तो वो है शहनाज हबीब और जैस्मिन डेज के लिए उनको मिला है। लास्ट क्वेश्चन आता है कि this film features a translator given the task of communicating with aliens. तो एक फिल्म है जिसमें एक ट्रांसलेटर को एक काम दिया गया कि भाई आपको एलियंस से बात करनी है। Movie talks about how languages shapes our reality. तो मूवी ये बताती है कि किस तरह से भाषाएं जो हैं हमारी जो असलियत है, रियलिटी है, उसको चेंज करती है। उस फिल्म का नाम क्या है, उस फिल्म का नाम है अराइवल या आगमन। तो चलिए इसी के साथ आज के करंट अफेयर्स कंप्लीट होते हैं गाइस। इसमें आपको कोई भी डाउट आता है, कोई भी आपका फीडबैक है, सेशन है, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.